Lowering of vapour pressure में हम पहले ना वेपर प्रेशर इसको समझना चाहते हैं। वेपर प्रेशर को हम समझेंगे, फिर हम लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर को पढ़ेंगे और फिर हम टॉपिक को आगे लेके बढ़ेंगे। अब वेपर प्रेशर क्या होता है, आइए इसको देखते हैं। स्टूडेंट, वेपर प्रेशर में ना मेरे पास ये कंटेनर है, इस कंटेनर में हम एक लिक्विड लेते हैं। This one is a close container, उसमें हम लिक्विड लेते हैं और इस कंटेनर को एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पे हम रखते हैं, सपोज 30 डिग्री सेंटीग्रेड थर्मोस्टेट पे रखते हैं। अब क्या होगा, अब ये होगा कि ये जो लिक्विड है it will convert into vapours and those vapours are collected over the surface of the liquid. इनमें से कुछ वेपर्स दोबारा जाके लिक्विड सरफेस के साथ टच करते हैं और लिक्विड उनको रिकैप्चर कर लेता है। लिक्विड का वेपर्स में कन्वर्ट होना, this one is called evaporation, और वेपर्स का दोबारा लिक्विड में जाना, this one is called condensation. एक वक्त आएगा जब रेट ऑफ एवेपोरेशन और रेट ऑफ कंडेंसेशन बराबर हो जाएंगे। इस मौके पे हम कहेंगे कि इस कंटेनर के अंदर, क्लोज कंटेनर के अंदर इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो गया। My dear student, जब क्लोज कंटेनर में इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो जाएगा, फिर ये वेपर्स लिक्विड की सरफेस पर जो प्रेशर एक्सर्ट करेंगे, that is called the vapour pressure. हम इस वेपर प्रेशर की बात कर रहे हैं। और दूसरी बात, जब आप इसमें प्योर लिक्विड लेते हैं, the vapour pressure of that pure liquid that is called P naught. लेकिन जब आप इसके अंदर सॉल्यूट ऐड करते हैं, non volatile non electrolyte solute add करते हैं, ग्लूकोज है, सुक्रोज है, आपके पास यूरिया है, तो इनमें से कोई आप सॉल्यूट ऐड करते हैं। अब सॉल्यूट एडिशन के बाद अब इस सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कम हो जाता है, तो सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर हम इसे पी कहते हैं। अब ये जो डिक्रीज इन वेपर प्रेशर हुआ, यानी पहले प्योर सॉल्वेंट का, अब सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का, ये जो डिक्रीज हुआ, ये जो वेपर प्रेशर कम हुआ, हम इसको लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर कहते हैं। और इसको हम कैलकुलेट डेल्टा पी से हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं। कैलकुलेट कैसे करते हैं? P naught minus P, that is delta P. अब हम जानना चाहते हैं कि सॉल्यूट ऐड करने से सॉल्यूशन सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कम क्यों हुआ, इसकी वजह क्या है? My dear student, इसमें आप देखें, जब आपके पास प्योर सॉल्वेंट होता है, प्योर सॉल्वेंट में the whole surface of all the surface of solvent is available for solvent molecule to escape. लेकिन जब आप उस सॉल्वेंट में सॉल्यूट ऐड करते हैं, अब अब tendency to escape the molecule into vapour से ये कम हो जाती है। इसके दो वजूहात। पहली बात, सॉल्यूट के आने की वजह से अब सॉल्वेंट की कुछ सरफेस सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स ऑक्यूपाई कर लेते हैं, लिहाजा लेस सरफेस एरिया की वजह से अब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का वेपर्स में जाना कम हो जाता है। और एक और बात, जब आपके पास सॉल्यूट, सॉल्यूट सॉल्वेंट में ऐड किया, अब सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन होती है, अब सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल सॉल्यूट पार्टिकल्स के साथ अट्रैक्शन क्रिएट करते हैं। जैसे जब आप ग्लूकोज को वाटर में ऐड करते हैं तो ग्लूकोज वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्रिएट करता है और उस हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से अब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का वेपर्स में जाना कदरे मुश्किल हो जाता है। ये दो वो वजूहात हैं जिनकी बिना पर सॉल्यूशन में सॉल्वेंट के वेपर्स कम बनते हैं और कम वेपर्स का मतलब है कि उसका वेपर प्रेशर कम हो जाता है। ये हमारे पास था कि किस तरह एक सॉल्यूट सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कम करता है और इसी से हमने लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर इसको मालूम किया। हम ना, हम इस चीज को, हम इस चीज को क्वांटिटेटिवली स्टडी करना चाहते हैं। हम क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप देखना चाहते हैं कि कैसे एक non volatile non electrolyte solute ये सॉल्यूशन में जाकर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कम करता है। इसको हम क्वांटिटेटिवली देखना चाहते हैं। राउल्ट्स लॉ हमारी मदद करता है। हमने राउल्ट्स लॉ की ना तीन डिफरेंट स्टेटमेंट्स पढ़ी थी स्टूडेंट, उसमें एक स्टेटमेंट मैं आपके साथ शेयर करता हूं। राउल्ट्स लॉ हमें क्या बताता है? राउल्ट्स लॉ हमें बताता है, यानी मैं लिखूंगा यहां पे कि according to, according to Raoult's law, Raoult's law, Raoult's law में क्या कहता है? वो बताता है हमें कि the relative lowering, the relative lowering, the relative lowering of vapor pressure, vapor pressure is directly proportional to, directly proportional to mole fraction of solute, mole fraction of solute. My dear student, ये राउल्ट्स लॉ की एक स्टेटमेंट। अब इसमें देखिए क्या है हमारे पास, इसमें है relative lowering of vapour pressure. Relative lowering of vapour pressure हमने इसे, अ, delta P over P naught से लिखा, delta P over P naught, this one is relative lowering of vapour pressure. वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? That is equal to mole fraction of solute.
X two, X two के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अच्छा, एक बात स्टूडेंट ज़हन में रखनी है कि जब मैं सबस्क्रिप्ट के तौर पर वन लिखूंगा तो वो सॉल्वेंट को रिप्रेजेंट करेगा, जब मैं सबस्क्रिप्ट के तौर पर टू लिखूंगा तो वो सॉल्यूट को रिप्रेजेंट करता है। तो X two mean mole fraction of solute. अब ये मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट किसके बराबर होगा? तो X two that is equal to N two over N one plus N two. ये मोल फ्रैक्शन के टॉपिक में आप पढ़ के आए। अब, अब एक्स टू इसके बराबर और एक्स टू फिर N two over N one plus N two के बराबर, तो ये वाली वैल्यू इसके बराबर। तो आपके पास आ गया स्टूडेंट यहां पे delta P over P naught that is equal to N two over N one plus N two. एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस लिखने जा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट, जो इस पूरे टॉपिक की जान है सेंटेंस, और वो क्या है स्टूडेंट? जब आप राउट्स, जब आप कोलेक्टिव, कोलेक्टिव प्रॉपर्टीज को स्टडी करते हैं तो आप इसमें देखते हैं, वो मैंने आपको कंडीशन बताई थी तीन, मैंने कंडीशन बताई थी solute should be non volatile, solute should be non electrolyte, और तीसरी कंडीशन क्या थी? सॉल्यूशन शुड बी डाइल्यूट। तो सॉल्यूशन डाइल्यूट होना चाहिए, और जब हम सॉल्यूशन डाइल्यूट है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आपने सॉल्वेंट में a very small amount of solute add की, सॉल्यूट की अमाउंट बहुत कम ऐड की, आटे में नमक के बराबर। इसका मतलब है कि अगर सॉल्यूट की मिकदार कम होगी तो N2 इसकी वैल्यू बहुत कम होगी, और मैथमेटिकली जब N2 की वैल्यू बहुत कम होती है तो आप डिनोमिनेटर से N2 इसको खत्म कर सकते हैं, न्यूमरेटर से नहीं। तो इसका मतलब है for very dilute solution the value of N2 in denominator it can be neglected, इसको आप नेग्लेक्ट कर सकते हैं। देखें मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि for dilute solution, for dilute solution the factor N2 in the denominator, denominator can be neglected. अगर मैं इसको नेग्लेक्ट कर दूं, इसको मैं नेग्लेक्ट कर दूं तो स्टूडेंट अब मेरे पास क्या आएगा? अब मेरे पास आएगा delta P over P naught that is equal to N two over N one. एक और चीज, और वो क्या student, N two number of moles of solute. तो नंबर ऑफ मोल्स आप कैसे निकालते हैं? Chapter one, first year chapter one, number of moles N that is equal to small m over capital M, ये नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे।
M क्या है? This one is the mass. अब मैं, मैं यहां पे मैस की बजाय W वेट की टर्म इस्तेमाल कर रहा हूं, तो इसका मतलब क्या हुआ, नंबर ऑफ मोल्स किसके बराबर हुए, वेट ओवर मोलर मैस। इसका मतलब N two W two over M two. Similarly अगर मैं एन वन का तज़किरा करूं तो मेरे पास ये आएगा W one over M one. तो मैं एन टू की जगह पे W two over M two लिखूंगा और मैं एन वन की जगह पे डब्ल्यू वन ओवर एम वन लिखूंगा। तो मेरे पास ये बन जाएगा स्टूडेंट, ये आ गया delta P over P naught that is equal to, पहले मैं लिखूंगा W two over M two and here we have W one over M one. और मैं अगर ये एम टू नीचे आ जाएगा, एम वन ऊपर चला जाएगा, तो मेरे पास ये हो जाएगा delta P over P naught that is equal to W two M one over W one M two. अब हम क्या फाइंड आउट करना चाहते? We want to determine the molar mass of solute. हम ना, हम इस वैल्यू को कैलकुलेट करना चाहते हैं, ये वाली M two, this one is the molar mass of solute. तो एम टू आपके पास स्टूडेंट क्या आएगा, एम टू मेरे पास आ गया, अगर आप इसको इधर ले जाएं, ये ऊपर चला गया, ये इधर आएगा तो ये घूम जाएगा, यानी P naught over delta P that is equal, uh, into W two M one over W one. ये आपके पास, ये आपके पास वो फॉर्मूला आ गया, वो इक्वेशन आ गई जिसकी मदद से आप लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर से आप molar mass of solute find out कर सकते हैं। अब इसी फॉर्मूला को इस्तेमाल करते हुए मैं आपके साथ एक न्यूमेरिकल डिस्कस करता हूं। स्टूडेंट देखें, मेरे पास लिखा है, इसमें देखें 3 gram of a non volatile non electrolyte solute, ये 3 gram, this one is the mass of solute, this one is W two, 3 gram W two, तो is X, X solute is dissolved in 50 gram of ether. In this case ether will act as solvent. So this one is the mass of solvent W1, that is 50 gram. ये दो चीजें। And the molar mass of ether, this one is molar mass of ether, this one is M1, 74 gram per mole. ये हमारे पास है। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या आ गया, at 293 Kelvin, this one is the temperature, और हमारी इस इक्वेशन में टेम्परेचर का कहीं तज़किरा नहीं है। Vapour pressure of ether falls from 442 torr to 426 torr. My dear student, ये दो चीजें आ गई। 442, this one is the vapour pressure of pure solvent, और हम प्योर सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर को क्या लेते हैं, हम इसे पी नॉट लेते हैं। तो पी नॉट हमारे पास क्या आ गया, 442 टॉर एंड 426, ये क्या हुआ, this one is P, I mean vapour pressure of solvent in solution 426 torr. और लास्ट पे देखें, फाइंड आउट क्या करना चाहते हैं, क्या मालूम करना चाहते हैं, we want to find out the molar mass of solute. हम M2 find out करना चाहते हैं, M2। हमें, हमें इस इक्वेशन में, इस रिलेशन में जो भी रिक्वायर्ड है वो हमारे पास इस स्टेटमेंट में दिया हुआ है। हमारे पास स्टूडेंट, हमारे पास पी नॉट है, पी नॉट है हमारे पास 442, डेल्टा पी वो निकाल लो। कैसे निकालोगे, पी नॉट माइनस पी, इसमें से इसको माइनस कर दे, आपके पास जो आंसर आएगा वो डेल्टा पी है। W two mass of solute, W one, M one molar mass of solvent and W one that is the mass of solvent. अब आप इन सब चीजों को लेके हम इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्यूशन पे आए। स्टूडेंट, गिवन डाटा में हमारे पास वही जो अभी मैंने डिस्कस किया आपसे, mass of solute 3 gram, mass of solvent 50 gram, molar mass of solvent ether जो लिया हमने 74 ग्राम पर mole, vapour pressure of pure solvent P naught 442 torr and vapour pressure of solvent solution 426 torr. पहले मुझे ना डेल्टा पी चाहिए, delta P mean lowering of vapour pressure. तो मेरे पास जो है lowering of, lowering of vapour pressure, I mean delta P, कैसे लूंगा, P naught minus P. Student P naught आपके पास क्या है, पी नॉट मेरे पास है 442 टॉर और माइनस पी आपके पास क्या है 426 टॉर। तो आपके पास फिर डेल्टा पी क्या आ गया, डेल्टा पी आपके पास आ गया 442 में से 426 माइनस करोगे student, you have 16 torr, 16 torr. Values put करो, P naught my dear student, P naught, P naught आपके पास आ गया 442 टॉर, 442 ओवर डेल्टा पी अभी हमने निकाला है 16 multiply by M W two, W two is 3 gram into M one 74 divided by, divided by we have W1 and W1 is 50. Student, you have calculator और कैलकुलेटर की मदद से आप इसको सॉल्व करो। जब आप इसको सॉल्व करेंगे the answer will be 122.65। चूंकि मोलर मास है तो हम इसको ग्राम पर मोल में लेते हैं। स्टूडेंट, इस तरह ये मेरे पास जो है this one is the solute, molar mass of solute X, जो सॉल्यूट एक्स था उसका मोलर मास। एक्चुअली ये जो चीज हमने पढ़ी है ना, ये एप्लीकेशन ऑफ कलेक्टिव प्रॉपर्टी है। ये हमें बता सकता है कि with the help of lowering of vapour pressure, this that is one of the collective property, we can calculate the, we can calculate the molar mass of solute. My dear student, आज के इस लेक्चर में हमने, आज के इस लेक्चर में हमने, अ, कलेक्टिव प्रॉपर्टी एक पढ़ी जिसका नाम है हमारे पास लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। फिर हमने उसकी मदद से मोलर मास ऑफ सॉल्यूट और फिर हमने एक न्यूमेरिकल से उसको अप्लाई भी किया। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप पर अपना फजल फरमाए, अल्लाह ताला आप पर अपना करम फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।